तो चलिए बढ़ते खबरों में आगे। तिसरी से एक बड़ी खबर है, लापता भाइयों का शव महुलिया टांड़ जंगल से बरामद किया गया। 28 दिनों से लापता थे दोनों भाई, परिजनों ने हत्या की आशंका जताई है। जंगल से बाइक को भी बरामद कर लिया गया है और मौके पर पहुँची पुलिस अब शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम की कार्रवाई कर रही है, के लिए आगे कार्रवाई कर रही है। जंगल से इनके बाइक को बरामद किया गया। बता दें कि करीब एक महीना पहले बड़े भाई और बड़ा और छोटे भाई दो पैसे की तगादे के लिए कहीं निकले हुए थे और काफी दिनों तक नहीं पहुँचे थे। लगातार पुलिस वाले भी इस पूरे मामले को सुलझाने की कोशिश में जुटे हुए थे और इसी कड़ी में ये लाश अब दोनों भाइयों की लाश को बरामद किया गया है। इसमें से छोटा भाई कहीं बाहर पड़ता था और छुट्टी पर आया हुआ था और इस दौरान बड़े भाई के साथ किसी कारोबारी काम से, किसी व्यावसायिक काम से पैसे के तगादे के लिए कहीं निकला हुआ था। दोनों साथी निकले थे और दोनों ही लापता हो गए थे और अब इन दोनों की लाश जंगल से बरामद की गई है। यहां पर बाइक भी आ, मिला है इनका और परिजन लगातार इस मामले में हत्या की आशंका जता रहे थे, किसी अनहोनी की आशंका परिजन जता रहे थे और देखिए वैसा ही हुआ जिस तरीके से लाश मिली। है परिजनों का कहना है कि हो ना हो इसमें किसी तरह के विवाद या किसी तरह की साजिश के तहत दोनों की हत्या की गई है। परिजनों को हत्या की आशंका है। परिजन लगातार इस मामले में पुलिस से गुहार लगा रहे थे, अपने दोनों बच्चों को ढूँढने की मांग कर रहे थे और लगातार किसी अनहोनी की आशंका से वो डरे हुए थे और आखिर में 28 दिनों के बाद इन दोनों भाइयों की लाश बरामद की गई है और यहीं से इनकी बाइक को भी बरामद किया गया है। घटनास्थल से ही एक्सक्लूसिव तस्वीर आप देखिए news11 Bharat पर। तो ये मामला काफी चर्चित रहा था, बहुत दिनों तक सुर्खियों में था, क्योंकि जिस तरीके से ये दोनों भाई गायब हुए थे उसके बाद से बहुत तरह की अटकलें लगातार लगाई जा रही थी। परिजनों को अलग अंदेशा था, पुलिस अलग मानकर चल रही थी, लेकिन अब जिस तरीके से सब कुछ सामने आया तो ऐसे में कोई बड़ी गुत्थी मान कर आप चल सकते हैं इसे और पुलिस के सामने एक बड़ी चुनौती है कि इस गुत्थी को वो कैसे सुलझाए, आखिर किन बिंदुओं के तहत वो इस मामले में छानबीन के लिए आगे बढ़े। लेकिन फिलहाल पोस्टमार्टम की कार्रवाई होगी, उसके बाद ही पुलिस को कुछ सबूत मिलेंगे कि आखिर मौत के पीछे की वजह क्या है। इधर धनबाद के।